हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Ashish Classes पर। आज की जो क्लास है इसमें हम बात करने वाले हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट की, या फिर यूँ कहें सेंटेंस करेक्शन की। कुछ बुक्स में इस टॉपिक को इस नाम से भी दिया गया है, सेंटेंस करेक्शन, बात एक ही है, ठीक है। आज की क्लास में 10 क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस कैसे हल किए जाते हैं, किस अप्रोच से आपको सोल्व करने चाहिए, उसके बाद में जो नेक्स्ट सेशन होगा उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस थोड़ा सा बढ़ा दूंगा। ये जितने भी एक्स्ट्रा एफर्ट्स किए जा रहे हैं, एक आपको इवनिंग में 5 बजे सेशन मिल रहा है, ये तो रेगुलर एक डेढ़ साल से मिल ही रहा है एडिटोरियल का। इसके अतिरिक्त एक नाइट में सेशन आ रहा है वोकेबलरी का। और ये जो तीसरा मैंने शुरू किया है, जिसे मैंने पहले ही कहा था कि कुछ क्वेश्चंस मैं आपसे डिस्कस करूंगा, ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस हैं। कहीं पर हम कॉमन एरर्स की बात करेंगे, कहीं पर हम सिनोनिम्स एंटोनिम्स तो खैर आपके हो ही जाएंगे उससे, ईडियम्स एंड फ्रेजेस की बात करेंगे, पैसेज की बात करेंगे, क्लोज टेस्ट की बात करेंगे। ये जितने भी एक्स्ट्रा एफर्ट्स हैं ये इसलिए हैं क्योंकि SSC CGL और CHSL का एग्ज़ाम नज़दीक है। इन दोनों एग्ज़ाम को आधार मानकर आपको मैं क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूं। अगर आप सीरीज़ कंटिन्यू करते हैं तो निश्चित रूप से आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस, ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैंने लिए हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने की अप्रोच आपको सामने आएगी और आपको समझ में आएगा कि कैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने मात्र से भी आपके नंबर जो हैं, आपके जो मार्क्स हैं, बहुत अच्छे से बढ़ सकते हैं, बहुत अच्छे से मार्क्स आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके पीडीएफ की बात रही तो पीडीएफ आप Ashish Classes तो टेलीग्राम चैनल है, जो हमारे चैनल का नाम है वही नाम टेलीग्राम चैनल का है, वही एप्लीकेशन का नाम है, उस पर जाकर आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं इस क्लास के बाद में, ठीक है। उसको खुद से सॉल्व करके देख लीजिएगा, पहले खुद सॉल्व करके देख लें, उसके बाद में इस सेशन पर आएँ, और भी बेहतर अप्रोच है। तो देखिए कैसे सॉल्व कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस को। सबसे पहली बात, इनके लिए किस चीज़ की आवश्यकता है? इनके लिए दो चीज़ों की आवश्यकता है। एक आवश्यकता है ग्रामर की, आपकी ग्रामर पूरी पढ़ी हुई होनी चाहिए, ठीक। दूसरी आवश्यकता है अंडरस्टैंडिंग की, कि जो सेंटेंस लिखा है वो आपको समझ में आना चाहिए। ये मैं यूँ कहूँ थोड़ा आपकी भाषा में कि ट्रांसलेशन आप अच्छे से कर पाएँ और उसके बाद में ग्रामर अप्लाई कर पाएँ, तो ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। तो देखिए, while washing your hands rub them together for 20 seconds to remove the microbes on them. ऐसे क्वेश्चंस में जब SSC CGL या CHSL की हम बात करते हैं, या स्टेनो की बात करते हैं, या MTS की बात करते हैं, या CPO की बात करते हैं, क्वेश्चन पूछने का तरीका ऐसा ही CDS में होता है, ऐसा NDA में होता है। A B C D ऐसे चार विकल्प मिलेंगे। एक ऑप्शन दे रखा है नो सब्स्टिट्यूशन। ये नो सब्स्टिट्यूशन तब या नो इंप्रूवमेंट हो सकता है या नो करेक्शन रिक्वायर्ड हो सकता है। नाम मतलब थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, इसका मतलब यही है कि जो अंडरलाइंड पार्ट है उसको चेंज नहीं करना चाहते हो तो आप उस ऑप्शन के साथ जाएंगे, ठीक है। तो क्या कह रहा है, वाइल वॉशिंग your hands, अपने हाथ वॉश करते हुए, उस दौरान जब आप हाथ को वॉश करते हैं, हैंड्स वॉश करते हैं, उनको रब करें किनको? ये किसके लिए आ रहा है? हैंड्स के लिए आ रहा है। तो हैंड्स को रब करें फॉर ट्वेंटी सेकेंड्स, बीस सेकेंड्स तक। किस लिए? टू रिमूव, हटाने के लिए। क्या? माइक्रोब्स ऑन देम। माइक्रोब्स रोगाणुओं को बोलते हैं, सूक्ष्म जो कीटाणु होते हैं उसको बोल सकते हैं। उन पर लगे जो माइक्रोब्स हैं उनको रिमूव करने के लिए। किन पर लगे? हैंड्स पर लगे, तो हैंड्स के लिए ही यहाँ पे देम आ रहा है। ठीक, अब यहाँ कोई गलती है नहीं। आप आइए नीचे वाले ऑप्शंस पर, तो एक तो बी ऑप्शन कट जाएगा इसलिए क्योंकि ऑन they रखा है, ऑन प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद में हमें ऑब्जेक्टिव केस चाहिए होता है, दे नॉमिनेटिव केस है, सब्जेक्ट है, इसलिए कट गया। सी ऑप्शन कट जाएगा क्योंकि ऑन के बाद देयर है, there possessive adjective है और पजेसिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन की रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ पे नाउन नहीं है इसलिए कट जाएगा। बात रही the microbes on those, those लगाओगे तो डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बनेगा, एडजेक्टिव बनेगा तो उसके बाद में भी नाउन लगेगी। ठीक है, तो इसलिए कोई सा भी सही नहीं है ऑप्शन, नो सब्स्टिट्यूशन में जाएंगे, कोई भी गलती नहीं है, इसलिए आपका आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर टू पे आए, फियर्स कंपटीशन। फियर्स कंपटीशन को आप रैट रेस कह सकते हो। एक इसके लिए ईडीएम लिख लीजिएगा, रैट रेस, कड़ी प्रतिस्पर्धा जो होती है उसके लिए इस ईडीएम का प्रयोग किया जाता है। तो फियर्स कंपटीशन, कड़ी प्रतिस्पर्धा, किसमें? रेस्टोरेंट्स में। Has driven up the prices, और इस कड़ी प्रतिस्पर्धा के कारण क्या हुआ है? कीमतें बढ़ गई हैं, कीमतें बढ़ गई हैं, है ना। तो अगेंस्ट तो रेस्टोरेंट्स, अगेंस्ट का मतलब तो हो गया कि आप अपोजिशन में है रेस्टोरेंट्स के। तो कड़ी प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा किन्हीं के बीच होगी। जैसे मान लीजिए A B C D E ऐसे करके पांच रेस्टोरेंट्स हैं, इन सभी के बीच में प्रतिस्पर्धा है, तो अगेंस्ट तो कैसे लगेगा? अगेंस्ट तो तब लगे जब एक किसी के खिलाफ हो, तो इसका मतलब अगेंस्ट नहीं आएगा। अगर अगेंस्ट नहीं आएगा तो ये समझ में आता है कि नो इंप्रूवमेंट नहीं आएगा, ये ऑप्शन कट गया। बचे तीन। अलोंग लगाते हो तो अलोंग किसी चीज के सहारे सहारे, किनारे किनारे, पैरेलल के अर्थ में आता है, साथ के अर्थ में आता है, तो ये कट गया। थ्रू है वो माध्यम के लिए आता है, किसी माध्यम से, ठीक है, तो रेस्टोरेंट्स के माध्यम से, रेस्टोरेंट्स में से होकर, ऐसा मीनिंग देगा, प्रेपोजिशन है, ये कट गया। ऑप्शन बचता है अमंग। अमंग इसलिए क्योंकि इनके बीच प्रतिस्पर्धा है। आपका आंसर क्या हो जाएगा? ए। ध्यान से देखते चलिएगा किस अप्रोच से मैं सोल्व कर रहा हूं, उसी अप्रोच से आपको आगे बढ़ना है, particularly when we talk about sentence improvement और सेंटेंस करेक्शन। क्वेश्चन नंबर थ्री में आइए। Can you give me so many examples of subordinate clauses the teacher asked the class. मैंने पहले कहा कि पहले तो आप Translation समझिए, पहले सेंटेंस को। Translation उनके लिए ज़रूरी है जो हिंदी माध्यम से हैं, तो वो Translation के अप्रोच से आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश मीडियम से हैं, then you while you read the sentence you can understand each and everything whatever has been given. तो the teacher asked the class, teacher ने इस क्लास से पूछा, क्या पूछा कि क्या आप मुझे इतने एग्जाम्पल्स दे सकते हो सबॉर्डिनेट क्लॉज के। तो ये सो मेनी एग्जाम्पल्स, सो लगा रहा है तो इंटेंसीफायर की भूमिका में है, मतलब इतने सारे एग्जाम्पल्स।
होने को हो सकता है सो मैनी, लेकिन सो मैनी सो तब लगता जब इंटेंसिफाई करने की बात हो। ऐसा कोई कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे नहीं है, ऐसा कोई संदर्भ नहीं है कि इतने सारे एग्जाम्पल्स की हम बात करें। आते हैं नीचे वाले ऑप्शंस पर, पहला ऑप्शन कटेगा क्योंकि सम और मैनी दोनों साथ में नहीं आएंगे, दोनों डिटर्मिनर्स हैं। फिर ये वाला ऑप्शन है ये कटेगा, ये जो डी वाला ऑप्शन है ये कट जाएगा, सम और फ्यू दोनों डिटर्मिनर्स हैं, ये नहीं आएंगे। अब इन दो में से देखें तो सम मोर एग्जाम्पल्स ऑफ, कुछ और एग्जाम्पल्स दे सकते हो क्या, तो इन दोनों में से बेहतर विकल्प कौन सा, ये वाला, कुछ और एग्जाम्पल्स दे सकते हो क्या। सो मैनी, तो यहाँ पे इतने सारे एग्जाम्पल्स, तो सो किस लिए लगाया वो समझ में नहीं आ रहा, ठीक है, इसलिए आपका जो आंसर है वो नो सब्सटीट्यूशन रिक्वायर्ड ये होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर में आइए, many of the apples was rotten. Rot का मतलब सड़ जाना है, बहुत सारे एप्पल्स हैं वो सड़ चुके थे, सड़ गए थे, तो एप्पल्स हैं प्लूरल, ठीक है, प्लूरल है तो एक बात निश्चित है कि वॉज नहीं आएगा, वॉज तो सिंगुलर में आता है। अगर ऊपर दिया गया स्टेटमेंट गलत है इसका मतलब ये गलत है, नो सब्सटीट्यूशन में नहीं जाएंगे। एप्पल्स प्लूरल है तो ये भी कट गया, यहाँ is they रखा है, फिर ये भी कट गया, यहाँ वॉज दे रखा है, आंसर क्या हो जाएगा, डी वर रोटन, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए, Although the children studied hard, but they could not understand the topic without the help of the teacher. यद्यपि बच्चों ने काफ़ी मेहनत करी, काफ़ी अच्छे से पढ़ाई करी, फिर भी they could not understand, वो समझ नहीं पाए टॉपिक को बिना टीचर की हेल्प के। अब देखिए ऑल्दो जो है, ऑल्दो या दो, ये दो कंजंक्शन है, एडवर्सेटिव कंजंक्शन इनको बोलते हैं। विरोधाभासी जो वाक्य होते हैं, एक दूसरे के विपरीत जो वाक्य होते हैं, उनको बताने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो ऑल्दो या दो जब लगाते हैं तो बात याद रखिए कि इसके साथ में या तो यट लगता है, या फिर हम स्टिल लगाते हैं, या फिर हम लगाते हैं कॉमा। इन तीन में से कुछ लगाएंगे, या तो यट लगाएंगे, या स्टिल लगाएंगे, या कोमा लगाएंगे। लेकिन ये बात पक्का है कि ऑल्दो या दो में बट नहीं आता। अगर कंजंक्शन आपने पढ़ा है तो बताया गया होगा आपको, तो बट नहीं आएगा, बट को काट दें। अब बट नहीं आएगा तो नीचे ऑप्शन में आए, ऑप्शंस में डी कट गया क्योंकि देखो यहां पे बट they रखा है, ठीक है। ए कट जाएगा क्योंकि यहां पे बट they रखा है। फिर ये सी कट जाए, बी कट जाएगा क्योंकि ऊपर वाला स्टेटमेंट गलत है, आपका आंसर हो जाएगा सी। अब आपको लग रहा है बहुत आसान है, एक्चुअली इस अप्रोच से बढ़ोगे तो बहुत आसान क्वेश्चंस लगेंगे, सारे के सारे प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस में से ही मैंने लिए हैं। नंबर सिक्स पे आइए, the place is too much noisy. Place जो कोई भी जगह है पर्टिकुलर, उस जगह की बात है कि उसमें शोरगुल बहुत है। नॉइजी है वो एडजेक्टिव होता है। किसी शब्द का ये पहचाना जाना कि वो एडजेक्टिव है कि नहीं, आप मोर और मोस्ट लगा के देख सकते हैं, मोर नॉइजी या नॉइजिएस्ट कहते हैं, नॉइजियर कह सकते हो, है ना। तो नॉइजी एडजेक्टिव है, नॉइजी नाउन नहीं है। और आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा एडवर्ब में कि टू मच जब होता है तो ये तब लगता है जब नाउन की बात हम करते हैं, और मच टू है वो हम तब लगाते हैं जब बात किसकी करते हैं, एडजेक्टिव की। जब ये एडजेक्टिव है इसका मतलब टू मच नहीं आएगा, टू मच नहीं आएगा तो मच टू आएगा, मच टू आएगा तो देखिए ये दे रखा है। तो नो सब्सटीट्यूशन तो इसलिए कट गया क्योंकि ऊपर वाला स्टेटमेंट गलत। फिर इन दोनों में से कोई भी आ सकता था, क्योंकि अगर ये ऑप्शन नहीं होता तो हम दोनों में से कोई भी कर सकते हैं। टू नॉइजी बहुत ज़्यादा शोरगुल भरा है, मच नॉइजी ये भी हो सकता है, दोनों इंटेंसीफायर की भूमिका में है, इसलिए आपका आंसर है वो बी होना चाहिए, much too noisy. Number seven, I wish I have come an hour sooner. I wish वाले जो सेंटेंसेज है वो सपोजिशनल सेंटेंसेज होते हैं, हाइपोथेटिकल कंडीशन के लिए आते हैं। आप कल्पना करते हैं कि काश ऐसा हो जाता। I wish वाले पार्ट में सेकंड फॉर्म आती है, सेकंड फॉर्म आती है तो ये प्रेजेंट वाली चीज़ें सब काट दीजिए, ये हैज प्रेजेंट का है, ये मॉडल प्रेजेंट में है, ये आ जाएगा हेड। ठीक है, नो इंप्रूवमेंट इसलिए नहीं है क्योंकि ये have they रखा है, ये प्रेजेंट में है, आपका आंसर हेड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, Sholay is one in the most popular Hindi movies. तो शोले जो है वो सबसे जो पॉपुलर हिंदी मूवीज है उनमें से एक है, यही कहना चाह रहा है। आप वन ऑफ द वाले केस में एक चीज़ रट लें अच्छे से, वैसे रटने वाला कॉन्सेप्ट तो नहीं है, समझने वाला है। वन ऑफ द वाले केस में एक तो आपको नाउन है वो प्लूरल चाहिए, एक आपको डिग्री है वो सुपरलेटिव चाहिए। जब भी वन ऑफ द का प्रयोग करते हैं तो डिग्री तो चाहिए सुपरलेटिव, नाउन चाहिए प्लूरल, ठीक है, ये सब ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पे मोस्ट पॉपुलर डिग्री सुपरलेटिव है, नाउन प्लूरल चाहिए तो यहाँ पे आ, हिंदी मूवीज दे ही रखा है आपको, ठीक है, लेकिन वन ऑफ द होता है, इन नहीं होता है, तो इसलिए गलत है कि इन दे दिया। तो शोले सबसे पॉपुलर मूवी में से एक है। जब आप किसी ग्रुप में से एक निकालते हो, जैसे कभी आपने मार्क्स देखे हो कि आपके दस नंबर का कोई टेस्ट है, में से आपके नंबर आ गया सेवन, तो क्या कहा जाता है, सेवन आउट ऑफ टेन। तो ये ग्रुप में से एक सेवन है। ऐसे ही है कि सबसे पॉपुलर मूवीज में से एक है, तो ऑफ लगाना है, ऑफ लगाना है तो देखो इन वाला ये विकल्प कट गया, नो सब्सटीट्यूशन कट गया, ऊपर इन है और ये इन है इसलिए कट गया, आपका आंसर सीधा सीधा ये आ जाएगा। Next, much of the truth about the mysterious death of her pet was not revealed. तो कह रहा है जो रहस्यमयी तरीके से उसका जो पेट है, जो आ, कोई भी एनिमल है, पेट एनिमल है, वो मर गया, जनरली डॉग के लिए यूज़ करते हैं, तो उनमें से अधिक अधिकतर जो ट्रुथ है, ट्रुथ का जो पार्ट है वो रिवील नहीं किया गया। ये मच दे रखा है, इसका मतलब एक बात सीधी समझ में आती है कि अनकाउंटेबल है। ये मच का प्रयोग अनकाउंटेबल के लिए होता है, तो अनकाउंटेबल है तो इसका मतलब सीधी सी बात है कि सिंगुलर आएगा जो कुछ भी आएगा, ठीक है। सिंगुलर आएगा तो देखो वॉज दे रखा है, ठीक है, ये have they रखा है, ये प्लूरल है, वर दे रखा है, ये प्लूरल है, वर दे रखा है, ये प्लूरल है, आपका आंसर आ जाएगा नो सब्सटीट्यूशन, ठीक। नंबर टेन में आइए, I asked Rahul that how far his office from his home. एक बात हमेशा याद रखना कि आस्क में दैट कभी आता ही नहीं है, आस्क प्लस दैट ये कॉम्बिनेशन गलत है, देखते ही गलत कर देना।
वैसे मैं बताऊं थोड़ा सा इसको कि आस्क है वो दो तरीके से आ सकता है। जब नरेशन आप पढ़ते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ते हैं, तो आस्क का प्रयोग या तो करते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में या फिर करते हैं इंपेरेटिव सेंटेंसेस में, ठीक है, या तो इंटेरोगेटिव में या इंपेरेटिव में। अब इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं उसमें आप इफ़ या वेदर लगाते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड लगाते हैं कंजंक्शन, तो देखो हाउ लग रखा है, W H word how far. Imperative होता तो टू का प्रयोग करते हैं, तो दैट तो किसी भी कॉम्बिनेशन में नहीं है, दैट तो अफर्मेटिव में आता है, ऑप्टेटिव में आता है, एक्सक्लेमेटरी में आता है, लेट्स वाले सेंटेंसेस में आता है, है ना, तो इसलिए दैट नहीं आएगा। तो आप इतना से याद रखेंगे आस्क प्लस that करते गलत है, तो आस्क और दैट गलत, तो इसका मतलब नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड तो नहीं आएगा। अब फिर देखो यहाँ दैट आ रहा है, ये भी नहीं आएगा। बचे दो, then की हमें आवश्यकता नहीं, पढ़कर देखिए सेंटेंस सीधा ये डब्ल्यू एच वर्ड से कंजंक्शन लगेगा डब्ल्यू एच वर्ड। और बाकी एक बात और समझ में आने वाली है कि जब भी नरेशन हम इनडायरेक्ट स्पीच में लेकर जाते हैं, डायरेक्ट स्पीच इनडायरेक्ट में जब चेंज करते हैं तो हमेशा सब्जेक्ट पहले आता है, उसके बाद में वर्ब आती है, मतलब सेंटेंस को अफर्मेटिव बनाया जाता है। तो यहाँ पे वॉज वर्ब पहले है, उसके बाद सब्जेक्ट है, तो ये वैसे कट जाएगा, तो आपका आंसर है वो आ जाएगा ए। इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर लेंगे टेलीग्राम चैनल से। तो मुलाकात होगी अब नेक्स्ट किसी सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।